ए, कोई सुन रहा मुझे? जोर से बोलो प्रभु की। ये मूसा को दिया वाला तंबू है। आज दुनिया भर में आप पुण्य स्थान, गुरुद्वारा, मस्जिद, मंदिर, ये ढांचा है। ये ढांचा किसने, किसने किसको दिया? परमेश्वर ने मूसा को दिया। आज दुनिया भर धर्म इसे कॉपी कर कर अपना बोलता है, जबकि मेरा यीशु ने दिया है। मेरा धर्म, मेरा, अरे कोई धर्म नहीं बचाता। जोर से बोलो, कोई धर्म नहीं बचाता। छिला के बोलो, कोई धर्म नहीं बचाता। धर्म बोलता करो करो, मिला तो ठीक है, नहीं तो ठेंगा। पर यीशु बोलता मैं जो किया विश्वास करेगा तुम मेरा बेटा है। Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, आमीन। कितना लोग सुन रहे हैं? कई बातों को, कुंजियों को फेंक रहा, पकड़ो। आमीन, हालेलुया। पुराने नियम में परमेश्वर स्थानों में उतरता था, स्थान इंपॉर्टेंट था। नए नियम में हमारा आप इंपॉर्टेंट है। कोई किसी को मजा नहीं है, कोई बात नहीं, मैं तो बोलते जाऊंगा। हालेलुया। वापस बोलता हूं, पुराने नियम में स्थान में जाते थे लोग परमेश्वर की उपस्थिति, परमेश्वर की चीजों को पाने के लिए। नए नियम में पवित्र आत्मा मेरे अंदर है भाई। हालेलुया। जब आप ये जान लेगा ना, आपकी जिंदगी बदल जाएगा। मैं परमेश्वर का मंदिर हूं, पवित्र आत्मा मेरे अंदर है भाई। Hallelujah, praise the Lord. कितना लोग सुन रहे हैं? पुराने नियम में जब वो आराधना करते थे परमेश्वर उतरता था। हे, किसी को बोला हे, जोर से बोला हे। नए नियम में परमेश्वर पवित्र आत्मा मेरे अंदर है भाई, उतरने की तरह मेरे अंदर है भाई। जोर से बोला, किसी को देख के बोला ना, पवित्र आत्मा मेरे अंदर है। चिल्ला के बोला ना, पवित्र आत्मा मेरे अंदर है। अब वो उतरता जाता नहीं, मेरे अंदर है। मैं परमेश्वर का मंदिर, मैं मंदिर हूं, मैं मंदिर हूं, मैं ईश्वर मंदिर हूं, मैं, मैं
मन, मंदिर हूँ मैं, मंदिर हूँ मैं, मंदिर हूँ मैं, मंदिर हूँ मैं, परमेश्वर का मंदिर हूँ मैं, पवित्र आत्मा का मंदिर हूँ मैं, परमेश्वर का मंदिर हूँ मैं।
मंदिर परमेश्वर मंदिर हूं। ओके, आमीन। कितना लोग समझ रहे हैं आराधना कितना इंपॉर्टेंट है? कितना लोग आज से करेंगे? आधा घंटा, एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटा, जितना आप आराधना करेंगे ना, आपके जी, आपके जीवन में मांगना नहीं पड़ेगा, प्रभु छप्पर फाड़ कर देगा।
कितना लोग करते हैं आराधना? आपके हाथ। जब हम स्तुति आराधना करते हैं, आँगन में क्या करते हैं? स्तुति आराधना ऊपर जाती है, आशीष। पूरा अंगों को हिलाते हैं।
नीचे आती है।
क्यों डांस करते हैं? मेरा हाथ उठना माँगता, मेरा पाँव उठना माँगता। जब मैं प्रभु की हाथों से और पांवों से महिमा करता है तो प्रभु मेरे शरीरों को चंगा रखता है। हे, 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 हे। कोई है आवाज करने वाला? आमीन। मेरे आँख उठता है तो मेरा आँख परमेश्वर की महिमा से भर जाता है। आमीन। आँगन में हम क्या करते हैं? सर के बाल से लेके पैर को नखूनों तक हम प्रभु की महिमा करके महिमा से भरते हैं। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। इसलिए जब आप, जब हम स्तुति आराधना करते हैं, आप देखा मैं, मैं उधर खड़ा नहीं रहता, मैं नाचता हूं, मैं गाता हूं, हर बॉडी शेक करता हूं, ठुमका लगाता हूं। क्यों? मेरे हर अंग प्रभु की महिमा करना चाहिए। मेरा किडनी अंदर प्रभु की महिमा करना चाहिए। किडनी महिमा करेगा तो डायलिसिस नहीं, प्रभु की महिमा को देखेगा वो। हालेलुया। है कोई मेरे साथ? मेरा हाथ उठता है, ये हाथ ऐसे हिलता है ना प्रभु के सामने, फिर ये हाथ किसी को ऊपर रखेगा कैंसर भी नष्ट हो जाएगा, क्योंकि ये हाथ प्रभु की जब महिमा करता है, प्रभु की सामर्थ निकलता है भाई। हालेलुया। है कोई मेरे साथ? इसलिए जब आप स्तुति करते, आराधना, देखो दो चीज हम करते, एक स्तुति करते हैं, दूसरा हम आराधना करते हैं, एक प्रेज करते हैं, दूसरे हम, अरे बोलो ना, एक प्रेज करते हैं, एक वर्शिप करते हैं, स्तुति करते हैं, आराधना करते हैं। स्तुति हम क्यों करते हैं? सुबह आया वाला मत बोलना, स्तुति क्यों करते हैं? जो प्रभु मेरे लिए किया, जो मैं प्रभु मेरे लिए किया, कल जो प्रभु मेरे लिए किया, मैं स्तुति करता हूं। प्रभु जी धन्यवाद, मैं उसके लायक नहीं, आपने मुझे दिया, आपने मुझे घर दिया, आपने मुझे गाड़ी दिया, आपने मुझे अच्छी पत्नी दी, अच्छी पति दी, अच्छी बच्चे दी, अच्छे क्वालिफिकेशन दिया, धन्यवाद यीशु। हम स्तुति करते, प्रेज करते हैं जो आपके पास है, क्योंकि आपको परमे कौन दिया? परमेश्वर दिया। जब आप स्तुति करते हैं, परमेश्वर, आ, परमेश्वर आपको गुणवंत करता है। कितना लोग समझ रहे हैं? कई बार हमको सिखाए जाते हैं विश्वासी लोग का, तीन प्रेज करना और तीन स्तुति करना। प्रेज ताली बजा के करना, स्तुति एकदम।
एकदम शांत से करना आराधना, स्तुति, ढोलक ढोलक बजा के धबा धब धबा। देखो भाई, आपकी आवाज में प्रभु प्रसन्न नहीं होता, आपके दिल से प्रभु प्रसन्न होता है। है, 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 है। आप क्या करते हैं इंपॉर्टेंट, इसलिए आंगन इंपॉर्टेंट है। आंगन में हम तैयार करते हैं, आंगन में हम तैयार होते हैं। अंगों को, अंगों को बोलता है ये अंग प्रभु की महिमा कर। ये भटकने वाला मन, कोई कोई आके इधर बैठता है तो याद आता है गैस में कोई दूध रख के आया मैं। अब दिन भर जब तक घर नहीं पहुंचता दूध का याद आ रहा है। नहीं तो मैंने लॉक नहीं किया भाई, लॉक नहीं किया। इधर बैठ के सोचने से कुछ होगा या? प्रभु आपके घर को संभाल रहा है। आप सब कुछ भूल के जब आराधना करते हैं, आपकी मन को प्रभु के अधीन में लाते हैं, बाकी प्रभु आपकी सारी बातों को संभालता है। हालेलुया। है कोई मेरे साथ? क्या मैं किसी से बात कर रहा हूं? आमीन। हाँ, दूसरा क्या है? पवित्र स्थान। पवित्र स्थान क्या है? हमने बोला मन, भावना, इच्छा। पवित्र स्थान में क्या है? मन, भावना, इच्छा। हम शरीर से प्रभु की आराधना करते, मन, भावना, इच्छा को प्रभु के अधीन में लाते हैं। जब हम प्रभु के अधीन में लाते हैं, मेरा मन भटकने वाला चीज है, बैटल होने वाला चीज है, जहां पर युद्ध होता है, शैतान लाके एक विचार डाल देता है गंदा, और वो दिन भर आप सोचते रहते हैं। वो व्यक्ति आराधना नहीं कर सकता। इसलिए आपके मन को प्रभु के अधीन में लाने, किसी को बोला प्रभु के अंदर घुसाते नहीं कहा, बोला, बोला ना, कर कर कर। अरे कोई कोई कर रहा नहीं, हंस के बता रहे हैं, दिखाओ। आप जब आराधना करेगा तो आपको मालूम होना। जब आप प्रभु के अधीन में लाएगा, आपका मन प्रभु की आराधना करेगा। हालेलुया। भटकने वाला मन प्रभु के अधीन में आएगा। ये मन यीशु का मन है। कब होता है? जब आप प्रभु की आराधना करते हैं। आमीन। ओके। तब जब आपके मन को आप प्रभु के अधीन में लाते हैं, तब आप अति पवित्र स्थान में जाते हैं, जहां पर आप नहीं, यीशु परमेश्वर आपसे बात करता है। हालेलुया, प्रेज़ the Lord. नब्बे टका विश्वासी इधर ही से बाहर होते हैं, आंगन में रह के आंगन से पिछवाड़े से बाहर पतली गली निकल जाते और बोलते हैं प्रभु में कुछ नहीं, प्रभु में कुछ नहीं मिलता, क्योंकि आपने प्रभु को बोला ना, समझे ही नहीं।
जब तक हम प्रभु के बारे में सीखेंगे नहीं, इसलिए हर रोज हमको प्रभु के बारे में सीखने का। जितना हम यीशु को जानेगा उतना हम आशीष पाएगा। हालेलुया। हर रोज यीशु में बन, यीशु बहुत बड़ा समुंदर है। से बोला यीशु बहुत बड़ा, डूबा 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 डूबा,
यीशु में मैं डूबा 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 डूबा, यीशु में मैं डूबा डूबा।
डूबा, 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 डूबा। आमीन, हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। और, और एक गाना है ना, घुटना तक नहीं, कमर तक
कमर भी नहीं, तुझ में ही डूबना चाहता हूँ मैं। घुटनों तक नहीं, कमर तक भी नहीं, तुझ में ही डूबना चाहता हूँ मैं। भर दे मुझे तेरी अग्नि से, मुझे तेरी सामर से,
भर दे भर दे मुझे
तेरे प्रेम से, मैं तुझे घोषित करूँ। भर दे मुझे तेरी अग्नि से, भर दे मुझे तेरी सामर से, भर दे मुझे तेरे प्रेम से, मैं तुझे घोषित करूँ। घुटनों तक नहीं, कमर तक भी नहीं, तुझ में ही डूबना चाहता हूँ मैं।
मैं
घुटनों तक नहीं, कमर तक भी नहीं, तुझ में ही डूबना चाहता हूँ मैं।
आमीन। अब वचन पढ़ेंगे। मैंने अधिकतर बोल दिया, किसी को बोलो पकड़ो, लिख के रखो, अब आशीष पाएंगे। ओके, अब वचन पढ़ेंगे यूहन्ना के किताब चार उसका तेईस। यूहन्ना चार तेईस।
परंतु वो समय आता है, वरन अब भी है, जिससे मैं, जिसमें,
परंतु वो समय आता है, वरन अब भी है, जिससे, जिससे, जिसने
सच्चे भक्त, पिता का भजन।
सच्चे भक्त, कितने सच्चे भक्त हैं? हाथ उठा के बोलो मैं सच्चा भक्त हूं। उसका मतलब नकली भक्त भी है, ढोंगी, ढोंगी आराधक भी है। सच्चे भक्त, हाँ, हाँ, पिता का भजन
सच्चे भक्त पिता का भजन, आत्मा और सच्चाई, से करेंगे।
आत्मा और सच्चाई सा-, कैसे करेंगे?
आत-
आत्मा और सच्चाई से। आमीन। अति पवित्र स्थान में शरीर होकर, मन होकर, मन को अधीन करके अति पवित्र स्थान में सच्चा भक्त दिल से प्रभु की आराधना करे। अगर ये बिल्डिंग गिर भी जाएगा ना, आप आराधना करेंगे। किसको मालूम है? मालूम नहीं। कई साल पहले गुजरात में भूकंप हुआ था। आमीन। भूकंप हुआ। पहले माले पे कुछ विश्वासी लोग स्तुति आराधना कर रहे थे, आराधना कर रहे, आराधना कर रहे। अचानक वो बिल्डिंग हिला और पूरा बिल्डिंग गिरा। ये दूसरा माला का पूरा रूफ ऐसा नीचे जाके बैठा और लोग खड़े खड़े स्तुति आराधना किए। समझ रहे स्तुति आराधना का पावर? किसी को बोलो स्तुति आराधना करने वाला झटका नहीं खाएगा, झटका देता है भाई। जोर से बोलो झटका, चिल्ला के बोलो झटका। कितना लोग झटका देने वाला है? आमीन। ओके, क्या लिखा है?
सच्चे भक्त पिता का भजन आत्मा
सच्चे भक्त पिता का भजन, पिता का स्तुति आराधना आत्मा और सच्चाई से करेंगे, क्योंकि पिता
आत्मा और सच्चाई से करेंगे, क्योंकि पिता अपने लिए ऐसे ही भजन करने वालों।
पिता दूरबीन लेके ढूंढ रहा है कौन मेरी आराधना कर रहा है, कौन मेरी स्तुति कर रहा है। जो व्यक्ति स्तुति आराधना करता है परमेश्वर उसे ढूंढ निकालता है। Hallelujah, praise the Lord. स्वर्ग में बहुत हलचल चल रहा है। यीशु मसीह अपने दूतों के साथ बैठकर बहुत बातें कर रहे, बातें कर रहे, बातें कर रहे। अचानक यीशु मसीह बोला चुप, और वो देख रहा है एक जगह पर, एक झोपड़ी पर एक माजी बैठ के आराधना कर रहे हैं। स्तुति आराधना ऊपर जाती है, आशीष ले नीचे आती है, स्तुति आराधना ऊपर जाती है, आशीष ले।
आशीष लेकर नीचे आती है, स्तुति आराधना ऊपर जाती है, आशीष लेकर नीचे आती है।
जब आप स्तुति आराधना करता है ना, स्वर्ग ह-, करोड़ों दूत और यीशु मसीह खड़ा होकर आपको देखता है। इसलिए प्रेरितों, अ, सॉरी, इब्रानियों की किताब बारह एक लिखो, देखो पढ़ो क्या लिखा है। इब्रानियों की किताब बारह एक।
इस कारण जबकि गवाहों का ऐसा बड़ा बादल,
इस कारण, हाँ, गवाहों का ऐसा बड़ा समूह, जब आप आराधना करता है स्वर्ग में पुराने विश्वासी नए विश्वासी जो मर कर गए स्वर्ग में, ब-, क्या लिखा है?
इस कारण जबकि गवाहों का ऐसा बड़ा बादल हमको घेरे हुए है, तो आओ
इस कारण जबकि गवाहों का ऐसा बड़ा बादल हमको घेरे हुए हैं। कब? जब हम आराधना, बस जब हम आराधना करते हैं गवाहों का बादल हमको घेरा हुआ है। वो हमें बोल रहा है कम ऑन, क्या बात है, हम नहीं कर सका तुम कर रहे, कम ऑन, जोर से बोलो कम ऑन, छिला को बोलो ना, स्टाइल से बोलो ना कम ऑन, और आराधना करो और स्वर्ग को उतारो। हालेलुया। हाँ ओके, वापस आएँगे तेईस, अ, चार तेईस।
परंतु वह समय आता है, वरन अब भी है, जिसमें सच्चे भक्त पिता का भजन आत्मा और सच्चाई से
वह समय आता है, वरन अब भी है, सच्चे भक्त पिता को भजन आत्मा और सच्चाई से करेंगे।
करेंगे, क्योंकि पिता अपने लिए ऐसे ही भजन करने वालों को ढूंढता है।
पिता अपने लिए ऐसे ही भजन करने वालों को ढूंढ, ढूंढ रहा हूँ। कौन ढूंढ रहा है? परमेश्वर ढूंढ रहा है। कौन आराधना कर रहा है? कौन स्तुति कर रहा है? कौन परमेश्वर की महिमा कर रहा है? स्वर्ग के नीचे धरती के ऊपर मानव जाति को एक नाम दिया, वो नाम है यीशु मसीह। हालेलुया। जब आप यीशु मसीह के लिए गाते हैं, स्वर्ग आपको ढूंढ निकालेगा। जितना भी भीड़ में रहेगा, कौन सा भी जगह पे रहेगा, प्रभु आपको ढूंढ निकालेगा। कब? जब आप स्तुति आराधना करें। स्तुति आराधना ऊपर जाती है,
जाती है, आशीष लेकर नीचे आती है। स्तुति आराधना ऊपर जाती है, आशीष लेकर नीचे आती है।
आशीष लेकर प्रभु हमारा कितना महान, देखो हमसे कर,
प्रभु हमारा कितना महान, देखो हमसे करता है प्यार।
ओ प्रभु हमारा,
यीशु हमारा कितना महान, देखो हमसे करता है प्यार।
देखो हमसे करता, हालेलुया,
हालेलुया, हालेलुया।
आमीन। पुराने नियम से लोग आराधना करते थे। इब्राहिम को परमेश्वर बोला, तू अपने बेटा को बलि चढ़ा। इब्राहिम ने अपने बेटा आइसक को लेकर पर्वत के ऊपर जाता है और बीच राह पर अपनी दासों को बोलते हैं, हम, मैं और मेरा बेटा स्तुति करके आराधना करके वापस आता हूँ। उसको मालूम था अगर मैं आइसक को बलिदान भी करेगा, मेरा जिंदा परमेश्वर मुझे आइसक पक्का वापस देगा। Hallelujah, praise the Lord. इसलिए वो दासों को बोला, हम लोग जाके आराधना करके आता हूँ। हालेलुया। इतना विश्वास था, इसलिए वो इब्राहिम को विश्वास का पिता कहलाया गया। आदम के दो बेटा था, एक केन और आबेल। जोर से बोलो, केन और आबेल। दोनों बलि चढ़ाने गया। एक के बलि, एक के बलि में प्रभु खुश हुआ, दूसरे के बलि में प्रभु खुश नहीं हुआ। आमीन। क्यों नहीं खुश हुआ? क्योंकि वो प्रभु के मुताबिक नहीं था। किसका प्रभु का मुताबिक नहीं था? केन का। इसलिए हाबिल जो परमेश्वर का दिल चाहता था वो बलि चढ़ाया, इसलिए परमेश्वर खुश हुआ। तो क्या हुआ? केन ने हाबिल को मार डाला। इब्रानियों का किताब में लिखा है हाबिल का लहू बदला के लिए पुकार रहा है। उसी जगह पर मेरा यीशु का लहू गिर रहा है और वो लहू उद्धार के लिए पुकार रहा है। हालेलुया। है कोई मेरे साथ? कितना लोग सुन रहे? आमीन। मूसा को वो ढांचा हम 25वां निर्गमन में पढ़ते, घर में जाके पढ़ो। और आपको और एक्सप्लेन करने का हमने वो सिखाया है टैबरनेकल के बारे में, आप जाके सुनो। आज समय नहीं लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट। प्रभु जो सिखाया था मूसा को आराधना करने का स्टाइल, हाथ धोना, पाँव धोना, लहू रखा है, ब्रेड, सब कुछ उसमें बताया गया, जाके पढ़िए। ओके, भज-, अ, ओके, अ, भजन संहिता 103 उसका 1 से 5। भजन संहिता 103 उसका 1 से 5।
हे मेरे मन, यहोवा को धन्य कह।
हे मेरे मन यहोवा को धन्य कह। क्यों बोल रहा है दाऊद? क्योंकि आपका मन बहुत चंचल है, बहुत फिरने वाला है, इसलिए बोलता है ये मन परमेश्वर की धन्यवाद कर। कमन हाथ रख के बोलो, हर रोज बोलो, ये मन परमेश्वर की धन्यवाद कर। हाँ,
हे मेरे मन, यहोवा को धन्य कह, और जो कुछ मुझमें है,
हे मेरे मन परमेश्वर को धन्य कर, जो कुछ मुझमें है,
जो कुछ मुझमें है, उसकी,
हाँ, जो कुछ मुझमें है,
उसकी पवित्र नाम को धन्य कहे।
जो कुछ मुझमें, जो कुछ मेरे पास है, अच्छा शरीर दिया, अच्छा तंदुरुस्ती दिया, जो कुछ अच्छा खाना दिया, अच्छा छत दिया, अच्छा परिवार दिया, अच्छे बच्चे दिए, उसके लिए हमको धन्यवाद करने के। जब हम धन्यवाद करते हैं प्रभु से बरकरार रखते हैं, आप खोएँगे नहीं। हालेलुया। पैसा दिया प्रभु जी धन्यवाद, मुझे आज तक चलाया प्रभु जी धन्यवाद, हर क्षेत्र में आप उन्नति दिया प्रभु जी धन्यवाद। हाँ, जो कुछ मुझमें है
उसके पवित्र नाम को धन्य कह।
उसके पवित्र नाम को धन्य कहे।
हे मेरे मन, यहोवा को धन्य कह, कह और उसके किसी उपकार को न भूलना।
हे मेरे मन यहोवा यानी कि परमेश्वर को धन्यवाद कहे, उसके किसी उपकार को ना भूलना, वही तो
वही तो तेरे सर्प अधर्म को क्षमा करता और तेरे सब रोगों को चंगा करता है।
तेरे सारे पापों को क्षमा करता है और तेरे सब रोगों को चंगा करता है। कब होता है? जब आप स्तुति आराधना करते हैं। आप स्तुति आराधना करेगा आपकी सारी बीमारी टूट के गिरेगा। आप स्तुति आराधना करेगा कर्ज मिट जाएँगे। आप स्तुति आराधना करेंगे आपके परिवार उद्धार पाएँगे। आप स्तुति आराधना करेंगे पैसा छप्पर फाड़कर प्रभु देगा। हालेलुया।
जब आप स्तुति आराधना करता, प्रभु आपकी मन की बातों को पूरा करता है। हालेलुया। हाँ,
वही तो तेरे प्राण को नाश होने से बचाता लेता है,
वही तो तेरे प्राण को नाश होने से बच। कितने लोग जवानी में मर जाते हैं। आमीन। रास्ते में देखो, 18 साल, 19 साल, 20 साल, श्रद्धांजलि खत्म। पर हम और आप उसकी आराधना करते हैं। प्रभु जिस मकसद के लिए हमें बनाया, वो मकसद जब तक खत्म नहीं होता मरेंगे नहीं। प्रभु मुझे आज के भजन संहिता में 91 में बोला, प्रभु मुझे लंबी उम्र देकर आशीष करेगा। हालेलुया। हाँ, तेरे वही तो तेरे प्राण को नाश होने से बचाता है।
नाश होने से बचा लेता है
जब हम स्तुति आराधना करते हैं, शैतान कई गड्ढा खोद कर रखा है, सारे गड्ढों को भरता है जब आप स्तुति आराधना करते हैं। हाँ,
और तेरे सर पर करुणा और दया का मुकुट बांधता है।
और तेरे सर पर करुणा और दया की। कितना लोग को मुकुट चाहिए? स्तुति आराधना करो। हर रोज मुझे मुकुट चाहिए। हमको स्वर्ग में प्रभु मुकुट देने वाला। 5 तरह के मुकुट के बारे में सिखाया था, कितना लोग को याद है? नहीं तो जाके Apostle Wilson Joseph क्राउन लिखो, आपको मिलेगा। 5 तरह के मुकुट है। हमें प्रभु उससे पहले इधर मुकुट देगा। किसको देगा? जो स्तुति आराधना करेंगे। कौन स्तुति आराधना करेगा? कौन करेगा? जोर से बोलो, मैं करूँगा। हर विश्वासी को करने का है। इसलिए स्तुति आराधना कॉयर लीडर, देखो परमेश्वर का बुलाहट में परमेश्वर की कलीसिया की फाइव फोल्ड ministry में स्तुति, स्तुति आराधक नहीं है। फाइव फोल्ड ministry में अपोस्टल है, पास्ट, अ, अ, भविष्यद्वक्ता है, इवेंजलिस्ट है, पास्टर है, शिक्षक है। स्तुति आराधक कॉयर लीडर नहीं है। क्यों? पूछो क्यों? क्योंकि सबको आराधना करने का है। हर व्यक्ति जो यीशु को ग्रहण करते हैं, हर रोज यीशु की महिमा करना चाहते हैं। प्रभु च-, देखो एक ही वो चीज है जो प्रभु हमको दिया नहीं, पर हम प्रभु को दे सकते हैं। आई, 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 आई। एक ही चीज है जो प्रभु मुझे नहीं दिया, पर मैं प्रभु को दे सकता है। क्या है वो? धन्यवाद की भेंट, स्तुति आराधना। प्रभु खुद की महिमा नहीं कर सकते। प्रभु की महिमा करने के लिए प्रभु ने लूसीफर को बनाया। आपको मालूम है लूसीफर सबसे खूबसूरत व्यक्ति था। वो उसका शरीर पूरा, आज जितने बाजे बजे, ड्रम्स, कैशियो, वायलिन, सब कुछ उसका शरीर में था। खाली छूता ना परमेश्वर की महिमा होते थे। ऐसा व्यक्ति को परमेश्वर का ये तीन दूत लोग थे, मेन दूत, एक लूसीफर, मिखाइल और गब्रिएल।
लूसीफर को क्या था? एक ही काम था, प्रभु की आराधना करो। ये कुछ दौर आराधना करने लगा, करोड़ों दूत उसके साथ है। और सोचा क्यों हम परमेश्वर को तो सब मेरे को आराधना करना चाहिए। उसने क्या किया? परमेश्वर को ऊपर अपना कुर्सी बैठाना सोचा। प्रभु इतना ऊपर से धक्का मारा कि आज नीचे और नीचे और नीचे जाएगा। प्रकाशित वाक्य में लिखा है उसको ऐसा गड्ढा में धकेलेगा जिसका कोई अंत नहीं। हालेलुया। परमेश्वर सबसे ज्यादा घमंडियों से घृणा करता है, नम्र लोगों को प्रभु उठाता है। जोर से बोलो मैं नम्र हूँ। अगर आप नम्र है आप पक्का प्रभु की स्तुति आराधना करेंगे। हालेलुया। ओके, हो गया वो।
वही तो तेरी लालसा को,
वही तो तेरी लालसा को, तेरी मनोरथों को, तेरी इच्छाओं को
उत्तम पदार्थों से, तृप्त करता है, जिससे तेरी जवानी।
उत्तम पदार्थों से तृप्त करता है। कब होगा? जब आप स्तुति आराधना करेंगे। कितना लोग आज से निर्णय लेगा मैं हर रोज आधा घंटा स्तुति आराधना करूँगा? निर्णय लेता प्रभु आपको उत्तम पद, आँख देखा नहीं, कान सुना नहीं, मन में विचार उठा नहीं, उस तौर से प्रभु देगा। अब जब आप आराधक बनेगा, जो भक्त आत्मा और सच्चाई से प्रभु की आराधना करने वाला, उसको क्या करेगा प्रभु? उत्तम पदार्थों से तृप्त करेगा,
उत्तम पदार्थों से तृप्त करता है, जिससे तेरी जवानी, उकाब की नाई,
हाँ, हाँ, जिससे तेरी जवानी, जवानों सुनो, उकाब के नाई ऊंचाई पर उड़ने वाला है। वही व्यक्ति उड़ेगा जो प्रभु की स्तुति आराधना करते हैं। उसे कोई बाधाएँ रोक नहीं सकता। उसके सामने हर ऑब्स्टेकल को प्रभु एकदम प्लेन करने वाला है, मिटा डालने वाला है। पर उसके लिए हमको स्तुति आराधना तैयार करने का, किसी को बोला स्तुति आराधना, स्तुति आराधना ऊपर जाती आशीष ले
ऊपर जाती है, आशीष लेकर नीचे आती है।
वन
स्तुति आराधना ऊपर जाती है, आशीष लेकर नीचे आती है।
आशीष। ओके, हो गया पूरा।
उकाब की नाई नई हो जाती है।
उकाब के नहीं नहीं होते रहेगा। जब हम स्तुति आराधना करेंगे हर रोज प्रभु नया नया देगा। हालेलुया। नया ड्रेस देगा, नया घड़ी देगा, नया जूता देगा, नया बीबी देगा। नहीं भाई, बीबी वही रहेगा। कोई आ, आ, ऐसा भी होता है। नया घर देगा, नया गाड़ी देगा। आमीन, हालेलुया। आपके बिगड़ा हुआ बच्चा को सही करेगा। नशा करने वाला बच्चे को प्रभु, प्रभु के घर में आराधक बनाएगा। शाह खुद दिले। कितना लोग सुन रहे हैं? आमीन। हम्म, हो गया? ओके। भजन संहिता एक सौ चार, एक सौ का उसका चार, हंड्रेड फोर, साम्स हंड्रेड फोर। कितने लोग पकड़ रहे, कितने लोग कैच कर रहा है? आज से मेरा जीवन का मकसद एक ही है, मैं प्रभु की स्तुति आराधना करूँ। आप कोई भी रहने दे, बच्चे बच्चे हमारे बीच में स्तुति आराधना करेंगे। Hallelujah, praise the Lord. Okay,
उसके फाटकों से धन्यवाद,
उसके फाटक है। फाटक कौन सा है? जब हम आँगन में जाते फाटक रहते हैं। फाटक में कौन है? यीशु मसीह। यीशु मसीह के द्वारा ही उस आँगन में प्रवेश कर सकते हैं। फाटकों में मैं प्रवेश करूँगा,
उसके फाटकों से धन्यवाद
उसकी फाटकों से मैं धन्यवाद,
और उसके आंगनों में स्तुति करते हुए
मैं उसकी आंगनों में स्तुति करते हुए प्रवेश करूँगा,
प्रवेश करो, उसका धन्य कर, धन्यवाद करो
परमेश्वर को धन्यवाद करूँगा,
और उसके नाम को धन्य कहो,
उसका नाम को धन्य कहूँगा। हाँ पढ़िए, हंड्रेड फोर आगे पढ़ो।
धन्य कहो। तूने पृथ्वी को उसके नींव पर स्थिर किया है ताकि वह कभी न डगमगाए।
हाँ, उसके नींव पर स्थिर किया है, कभी ना डगमगाएगा।
तूने उसको गहरे सागर से ढांप दिया है।
हाँ, हंड्रेड का कौन सा पढ़ रहे हैं?
104 का 6।
हंड्रेड फोर का सिक्स नहीं है, फाइव ही है। वही मैं सोचा कहाँ चली गई। ओके, क्योंकि यहोवा भला है, उसकी करुणा सदा की है। हाँ, सब मिलकर पढ़ेंगे, यहोवा भला है, उसकी करुणा सदा के लिए, उसकी सच्चाई पीढ़ी पीढ़ी तक, हाँ, बनी रहती है। आप जब आराधना करते हैं आपके पीढ़ी आशीष पाएँगे। आमीन। हमारे घर में सबसे पहले दादी माँ आए थे। हर रोज सुबह उठ के साढ़े चार बजे बड़े बड़े ड्रम लेके बजाती थी। पूरा मोहल्ला, पूरा गाँव उसकी ड्रम को सुनकर उठते थे। ऐसा प्रभु की महिमा हर रोज वो करती थी। आज उनके बच्चे, उनके पोते, उनकी नाती पोती लोग, पास्टर सब बड़े बड़े कार्य कर रहे हैं। कारण क्यों? एक दादी माँ ने प्रभु की आराधना करने सीखा। Hallelujah, praise the Lord. वो अनपढ़ थी, गवार थी, इवन अक्षर तीन वक्त तीन क्लास भी नहीं गई थी। एक दिन वो विश्वास किया, मेरे को बाइबल पढ़ने का, परमेश्वर मैं विश्वास करता हूँ आप मुझे ये बाइबल से पढ़वाएगा। हर रोज बाइबल लेके बैठती थी, नहीं होता था, पढ़ नहीं पाते थे। अचानक एक दिन उसकी आँख खुला और बाइबल को पढ़ने लगा। विश्वास करने वालों के लिए सब कुछ संभव है। उसको, उसको न्यूज़पेपर दो वो नहीं पढ़ेगा, पर बाइबल दो वो पढ़ने लगेगी। हालेलुया। और हम बोलते प्रभु जी मेरे को नहीं आता कुछ, नहीं आता, बैठे रहो, नहीं आता।
सोते रहो। और जो प्रभु के लिए उत्साह होता है, प्रभु उसके जीवनों को भरता है। हालेलुया। है कोई मेरे साथ? क्या मैं किसी से बात कर रहा हूं? ओके, क्यों लोग आराधना नहीं करते? क्यों विश्वासी लोग जितना भी बोलो नहीं करते? तीन घंटा पिक्चर देखेंगे पर तीन घंटा आराधना नहीं करेंगे। वो, वो, वो विलियन को छोड़ना मत। तीन घंटा बैठ के देखेगा विलियन और हीरो का। किसी डायरेक्टर ने अपना दिमाग लगा कर पैसा, पैसा फेंका और वो पैसा ले रहा, आप बैठ के नमूना बैठ के देख रहे हैं। सच बोलना, कितने लोग पिक्चर देखा? देखा है ना? तीन घंटा, साढ़े तीन घंटा। किसी को मत बताना, मैं बोलता हूं। मैं पहला शो देखता था, उसके बाद अच्छा लगता दूसरा शो जाता था, उसके बाद अच्छा लगता तीसरा शो जाते थे, उसके बाद अच्छा लगता चौथा शो भी छोड़ा नहीं। पागल था ये। जब वो स्कूल में था तो लंबू बनना चाहता था। लंबू का डायलॉग लेके वो पहले फटीचर टेप रहता ना, वो चलाएगा, घूमते रहे घूमते रहे, जहां मैं खड़ा होगा लाइन चालू होगा, जहां मैं खड़ा होगा लाइन चालू होगा। लंबू का हर डायलॉग सीखते थे। अचानक बोला, तुमको लंबू कौन बनने कौन बोला? मैं तुमको लंबू नहीं, मैं कुछ और बनाता हूं, तैयार है? हम बोला यस सर। वो टेप लेके ऐसा पटका, दो टुकड़ा हो गया। उसके बाद मैं यीशु के लिए डायलॉग लिखना है, मैं जहां खड़ा होगा चमत्कार चालू होगा। हालेलुया। कितना लोग सुन रहे हैं? आपको जो चीज में इंटरेस्ट है उस चीज में प्रभु को इन्वॉल्व करके प्रभु के लिए करो, आप पक्का आशीष पाएंगे। Hallelujah, praise the Lord. क्यों हम आराधना, क्यों विश्वासी लोग आराधना नहीं करते, जबकि सबसे मूल्य ईंधन है, सबसे बड़ी हथियार है आराधना। आपकी, अ, दो धारी तलवार के समान है, शैतान की ऐसी की तैसी कर देगा। क्यों आराधना नहीं करते? मत्ती पंद्रह उसका आठ, मत्ती पंद्रह आठ, मत्ती के सुसमाचार पंद्रह आठ।
कि ये लोग होठों से तो
ये लोग होठों से तो
मेरा आदर करते हैं, पर उनका मन मुझसे दूर है।
मेरा आदर करते हैं, पर उनका मन मुझसे दूर है। इधर आके करते हैं स्तुति आराधना।
ना ऊपर जाती है आशीष रे।
क्या चल रहा है मन में? अरे भाई दूध रख के आया मैं, अरे भाई लॉक नहीं किया, मैं इनको बोला था बार बार लॉक कर रहा, देखो हमको लॉक नहीं किया ये। जब मन में युद्ध चल रहा है, इनके मुँह होटल गा रहा है स्तुति आराधना ऊपर जाती है, पर मन में दिन भर का युद्ध चल रहा है।
आराधना ऊपर जाती है।
यानी क्या इनके होठ,
ये लोग होठों से तो मेरा आदर करते,
ये लोग तो होठों में से मेरी आदर करता है, सम्मान करता है, पर इनका मन मुझसे दूर है।
मुझसे दूर है,
हाँ, मत्ती 15:8,
और ये व्यर्थ मेरी उपासना करते हैं, क्योंकि मनुष्यों,
व्रत मेरी उपासना करते, दिल से नहीं करते, व्रत मनुष्य को दिखाने के लिए। हाँ
क्योंकि मनुष्यों की विधियों को धर्म प्र-, उपदेश करके सिखाते हैं।
हाँ, मनुष्यों के विधा, मनुष्यों को खुश करने के लिए करते हैं। हालेलुया, प्रेज the Lord. कितना लोग सुन रहे हैं? पहला बात, क्यों लोग आराधना नहीं करते? आराधना करते तो भी वो परमेश्वर तक अनरिपेंटेड सिन है। अनरिपेंटेड सिन मतलब जो पाप किया है उसे कबूल ही नहीं किया। जोर से बोलो ना। आपसे जो भी पाप होता है, आप जो कबूल नहीं करता उसे आपकी आराधना परमेश्वर तक नहीं पहुंचेगा। मेरा परमेश्वर पवित्र परमेश्वर है, वो अपवित्र चीज को, अपवित्र कार्यों को देख नहीं सकता। हालेलुया, प्रेज the Lord. मत्ती 5:23 और 24। मत्ती 5,
इसलिए यदि तू अपनी पेट, अपनी भेंट वेदी पर लाए
यदि तू अपने भेंट वेदी पर स्तुति आराधना के लिए लाए,
और वहाँ तू स्मरण करे कि मेरे भाई के मन में
वहाँ तुम्हें याद आए मेरे भाई के मन में
मेरी ओर से कुछ विरोध है,
मेरे ओर से कुछ चोट है, कुछ विरोध है,
तो अपनी भे-, भेंट वही वेदी के सामने छोड़ दे, छोड़ दे और जाकर पहले अपने भाई से मेल मिलाप कर, तब आकर अपनी भेंट चढ़ा।
अपनी भेंट वही वेदी के सामने छोड़कर, हाँ, अब जाकर पहले अपने भाई से मेल मिलाप कर, तब आकर अपनी भेंट चढ़ा। जब तक अनरिपेंटेड सिन यानी कि कबूली किया वाला पापों को, कबूली नहीं किया वाला पापों को रहकर आप स्तुति आराधना करते हैं, परमेश्वर एक्सेप्ट नहीं करते। इवन मॉडल प्रेयर में भी परमेश्वर ने कहा, यीशु मसीह ने जब सिखाया, हे हमारे स्वर्गीय पिता, तू जो स्वर्ग में है, तेरा नाम पवित्र माना जाए, तेरा राज्य आवे, तेरी इच्छा जो स्वर्ग में होता है मेरे जीवन में होने दे। आज की रोटी आज मुझे दे, मैं अपनी सारी अपराधियों को क्षमा करता हूं, तू भी मेरे अपराधों को क्षमा कर। मैंने प्रार्थना भी प्रभु सिखाया। हम जब पाप करते हैं, हालेलुया, मैं पहले भी बोला, जब हम पुराने नियम में पाप करते, पाप ढकते थे। नए नियम में जब आप पाप करके कबूली करता है, प्रभु जी मैंने पाप किया, तू मुझे अपने, अपने शरीर को, आत्मा प्राण को यीशु के लहू से धोता है। आपकी पाप को परमेश्वर ये बोलता है, ये पाप ये व्यक्ति किया ही नहीं। हाथ उठा के बोले धन्यवाद यीशु। इसलिए हमारा सारी पापों को उसका लहू धोकर शुद्ध कर दिया। आपका पाप लाल जैसा होने दे, प्रभु हिम जैसा सफेद करता है। Hallelujah, praise the Lord. कितना लोग सुन रहे हैं? आमीन। क्यों हम आराधना नहीं करते हैं? अनरिपेंटेड सिन, वो चीजें आपको सताते हैं, वो चीजें आपके मन को कब्जा करते हैं, जिसके द्वारा आप प्रभु की आराधना नहीं करते। दूसरा, आप परमेश्वर को जानते ही नहीं। जो व्यक्ति परमेश्वर को जानता है वो उसकी आराधना करेगा। वो मालूम है प्रभु मुझे क्यों रखा है धरती पर, उसकी आराधना करने के लिए, उसकी महिमा करने के लिए। Hallelujah, praise the Lord. होशिया की किताब चार उसका छह, होशिया चार छह।
मेरे ज्ञान के न होने से,
मेरे ज्ञान के ना होने से, यानी कि परमेश्वर के बारे में ना, ज्ञान ना होने से मेरी लोग, मेरी प्रजा नाश हो रहे हैं।
मेरी प्रजा नाश हो गई।
हमको परमेश्वर का ज्ञान होने का है, प्रभु कौन है, प्रभु क्या कर सकता है, प्रभु मेरे लिए क्या किया, प्रभु मेरे लिए आने वाला है, प्रभु मुझे स्वर्गों में लेके जाने वाला है। हजारों साल प्रभु के साथ हम राज्य करेंगे। मेरे ज्ञान के बिना, परमेश्वर कहता है मेरे ज्ञान के बिना लोग नष्ट होते। यिर्मयाह नौ उसका तेईस और चौबीस। हालेलुया। यिर्मयाह की किताब नौ तेईस और चौबीस।
यहोवा यो कहता है, बुद्धिमान अपनी बुद्धि पर घमंड न करे,
यहोवा यूँ कहता है, बुद्धिमान अपनी बुद्धि पर घमंड ना करे,
न वीर अपनी वीरता पर, न धनी अपने धन पर घमंड करे,
ना वीर अपने वीरता पर, धनी, धनी अपने धन पर
घमंड करे, परंतु जो घमंड करे वह इसी बात पर घमंड करे कि वह मुझे जानता और समझता है
घमंड करे, परंतु जो घमंड करे, इसी बात पे घमंड करे, वो मुझे जानता और समझता है। इसलिए हाँ, मैं ही वो यहोवा हूँ,
कि मैं ही वह यहोवा हूँ जो पृथ्वी पर करुणा, न्याय और धर्म के काम
पृथ्वी पर करुणा, न्याय और धर्म के काम करता है।
करता है, क्योंकि मैं इन्हीं बातों से प्रसन्न रहता हूँ।
मैं इन्हीं बातों से प्रसन्न रहता हूं। जो प्रभु की बातें करता है, प्रभु की गुणगान करता है, उन बातों से प्रभु खुश होता है।
आमीन। प्रभु दो बातों से अत्यधिक खुश होता है। एक, जब आप उसकी स्तुति आराधना करते हैं। दूसरा, आप दूसरों को जब यीशु का नाम बताते हैं। प्रभु नहीं चाहता कि कोई नाश ना हो। आप एक व्यक्ति को यीशु का नाम बताते हैं, प्रभु अत्यधिक खुश होता है, प्रभु प्रसन्न होता है। कितने लोग आज से प्रभु को प्रसन्न करेंगे? Hallelujah, praise the Lord. कैसे मैं प्रभु को जान सकता हूं? एक पवित्र आत्मा के द्वारा, दूसरा वचन के द्वारा। पवित्र आत्मा वचन बिना कुछ नहीं। पवित्र आत्मा वचन का ऑथर है, इसका प्रकाशन पवित्र आत्मा देता है। जब यह वचन पढ़ता है, बोलो पवित्र आत्मा मुझे मदद कर। हालेलुया। पवित्र आत्मा हमें परमेश्वर के बारे में बताता है, वचन हमें परमेश्वर की आराधना करने सिखाता है। ओके, पहला बात, ना कबूली किया वाला पाप आपको स्तुति आराधना करने के लिए आपको करवा नहीं सकता। वो चीजें आपको रोकता है। जब आप आराधना करते हैं, वो चीजें शैतान आपको दिखा दिखा कर आप, आपकी स्तुति आराधना को भंग करते हैं। दूसरा, आप परमेश्वर को जानता नहीं। जो व्यक्ति परमेश्वर को जानता है वो परमेश्वर की स्तुति आराधना करेंगे। तीसरा, जोर से बोलो, तीसरा, उसका दिल, जो व्यक्ति आराधना नहीं करता उसका दिल दुनिया से भरा है। हालेलुया। दुनिया की बोझ से भरा है। ये बोझ से भरे हुए लोग मेरे पास आओ, मैं तुझे आराम दूंगा, मैं तुझे शांति दूंगा। प्रभु के पास भी आने के बाद तीन ही बात के लिए सोचते हैं, रोटी, कपड़ा, मकान। हालेलुया। बच्चे क्या करेंगे, कल, कल उसका क्या होगा, पति क्या करेंगे, चिंताएं से भरा हुआ। चिंता फिक्र यीशु को सिखला दे आत्मा प्रभु, चिंता फिक्र।
दे आत्मा प्रभु। यीशु को निहारो, सिखला दे आत्मा
आमीन। संडे आके खाते, चिंता फिक्र छोड़ो, यीशु को निहारो, सिखला दे।
यीशु को निहारो, सिखला दे आत्मा प्रभु।
मंडे शुरू हो जाए, चिंता इतना होता है, यीशु को याद होता नहीं, कैसे मैं जीऊंगा। हालेलुया। प्रभु अगर बोलता है चिंता फिक्र छोड़ो, तो हमको छोड़ने का। किचन में नाश्ता का आटा नहीं, सब्जी नहीं, कुछ भी नहीं, लोग पैसा लाकर देकर आप फाइव स्टार में होटल खाएंगे। पर वो कब होगा? जब आप स्तुति आराधना करेंगे। My God, sir के बाल से लेके पैरे को, नाखूनों को हिला हिलाकर प्रभु की स्तुति करेंगे। जब आप स्तुति आराधना करेगा कि घर के बाहर लोग आकर पैसा देगा, जाओ भाई होटल में खाना खाओ।
हालेलुया। कितना लोग सुन रहे हैं? एक प्रभु के दास था, वो विश्वास में ही जीते थे। आमीन, हालेलुया। छोटा बच्चा उसके हाथ में, उसका बीबी बार बार बोल रहा है बच्चे को पिलाने के लिए दूध नहीं, वो स्तुति आराधना कर रहा है। बीबी बावर्ची खाना से चिल्ला रहे, ए, ये मनुष्य, एक मलयाली में पुरुष को कहता मनीषा, जोर से बोलो ये मनीषा, जोर से बोलो मनीषा, स्टाइल से बोलो ये मनीषा, तुमको दिखता नहीं बच्चा को दूध पिलाने के लिए दूध नहीं है। स्तुति आराधना बजाती मनीषा गाए जा रहा, गाए जा रहा, गाए जा रहा, गाया गया, एक घंटा गाया, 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 स्तुति आराधना किया। सिर्फ एक घंटे के बाद घर में खट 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 नॉक होता है और दरवाजा खोलता है, तीन महीना का राशन कोई रखा है दरवाजा के सामने। जो व्यक्ति स्तुति आराधना करने सीख लिया ना, उसके जीवन में कोई कमी घटी नहीं। दाऊद को देखो, सबसे बड़ा आराधक था, एक चरवाहा था, घर में लज्जित होने वाला, घर में भगाने वाला, सात की आठ भाइयों के बीच में वो हमेशा घर के बाहर रहता था, घर में कोई आदर नहीं। उसने एक ही बात सीखा, मैं परमेश्वर की स्तुति आराधना करूं, पागलों के समान मैं परमेश्वर के सामने नाचूँगा। उसी वो कपड़ा फाड़ कर परमेश्वर की महिमा करते थे। उसी चरवाह को परमेश्वर ने राजा बना दिया। Hallelujah, praise the Lord. अगर आपका दिल दुनिया और दुनिया की बोझ से भरा है, आप स्तुति आराधना नहीं कर सकता। पहला पत्रोस उसका पांच उसका सात। ओके, समय नहीं, मैं जल्दी से घर में जाके पढ़ना। मत्ती ग्यारह अट्ठाईस। हालेलुया। प्रभु की आराधना नहीं करते क्योंकि आपके पास समय नहीं। मुंबई में लोग इतना बिजी है, दुनिया भर के सब चीज के लिए समय है, प्रभु के लिए समय नहीं। जो व्यक्ति प्रभु की आराधना करते उसके लिए प्रभु के लिए समय है। जब आप प्रभु को समय देगा, एक घंटा आपका तेईस घंटा को प्रभु गुणवंत करेंगे, दो सौ तीस घंटा प्रभु दे देगा। हे हे हे, कोई सुन रहा है? आमीन। चौथी बात, वो व्यक्ति जो प्रभु की आराधना नहीं करता वो परमेश्वर की आदर नहीं करता। जो परमेश्वर की आदर नहीं करता वो प्रभु से कुछ नहीं पाता। कितने लोग आज से आदर करेंगे? कैसे? उसकी स्तुति आराधना करके। Okay, hallelujah. फायदा क्या है आराधना करने से? फायदा क्या है? कम ऑन, जोर से पूछो ना, आराधना करने से फायदा क्या है? ए, चिल्ला के पूछो ना। ओके, सुनीता को मैं एसएमएस कर दूँगा, जॉय को भी कर दूँगा।
नौ बजे तक एक एक बोलते रहो। ओके, पहले बात, जब आप आराधना करते हैं परमेश्वर की उपस्थिति से आप भरते हैं। जब पवित्र आत्मा, सबके अंदर पवित्र आत्मा है, जो व्यक्ति आराधना करता है पवित्र आत्मा मैनिफेस्ट करता है। अब देखा है, जब हम आराधना करते हैं, जो व्यक्ति दुष्ट आत्मा से भरा हुआ है वो मैनिफेस्ट करता है। कारण क्यों? क्योंकि परमेश्वर की महिमा जब वो दुष्ट आत्मा देखता ना, वो खड़ा नहीं हो सकता। कल भी जब यूथ मीट में गया, दो तीन जन दुष्ट आत्मा से भरा हुआ प्रभु से निकाला और आजाद किया। Hallelujah, praise the Lord. कितना लोग सुन रहे हैं? भजन संहिता बाईस उसका तीन पढ़ो मत, मैं जल्दी जल्दी से जाने वाला। जब आप स्तुति आराधना करता है, प्रभु की उपस्थिति से भर जाते हैं। प्रभु अपने अभिषेक से आपको भरता है। इसलिए प्रभु का वचन कहता है उसके अभिषेक हर जुओं को तोड़ता है। जब आप बीमार है, आप स्तुति आराधना करेगा, आप चंगाई पाएँगे। हालेलुया। कई साल पहले जब मेरी मम्मी जिंदा था, केरला में थी, आमीन। एक रात को पर, मेरे पिताजी बुलाकर बोलता है, मम्मी बहुत सीरियस है, आईसीयू में पड़ा है, डॉक्टर ने जवाब दे दिया आज ही रात को मर जाएँगे। फोन किया रात के ग्यारह बजे। हालेलुया। हम लोग परिवार होकर मिलकर प्रभु की आराधना किया, ग्यारह बजे से डेढ़ बजे तक स्तुति आराधना किया, कंटिन्यूअस ग्यारह से बारह, बारह से एक, एक अढ़ाई घंटा स्तुति आराधना किया और सो गए। सुबह उठकर पापा बोलता है, फोन करके बोलता है, मम्मी ठीक है, सब कुछ ठीक है। उसके बाद हाँ कवन ताली बजाए तो अच्छा बजाओ, नहीं तो मत बजाओ। उसके बाद मम्मी हमारे मुंबई में आए, हमारे घर में रहे, सात साल जिया, उसके बाद मरा। हालेलुया। मौत भी आएगा तो जब आप स्तुति आराधना करेगा, मौत बोलेगा नहीं रह सकता, मैं जा रहा हूं। Hallelujah, praise the Lord. क्योंकि प्रभु की उपस्थिति, जिस परमेश्वर की आप, ओके, कितने लोग इधर है जब आपके लिए कोई गाता है, आपका पति हो, आपका पत्नी हो, लवर हो, जब वो गाता है, हालेलुया, कुछ अच्छा गाना, मैं गाना पिक्चर का गाना मैं गाता नहीं हूं, कुछ अच्छा गाना उसके फेवर में गाता है तो वो बोलेगा चुप बैठ, बोलेगा वो, वो इंसान नहीं है भाई अगर वो बोलता है, पर वो अगर बोलता है थोड़ा और गाना, थोड़ा और गाना, अच्छा लग रहा है, दिल में लाइला लाइला लग रहा है, थोड़ा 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 और गाना। हालेलुया। उसी तरह जब आप परमेश्वर के लिए गाता है, परमेश्वर बोलता है और गाना, परमेश्वर बोलता है मैं क्या इसको दूं, ये मेरी, ये बीमार है फिर भी मेरा गा रहा है, मैं इसे चंगाई देता हूं। ये गरीब है, मेरा वो गा रहा, मेरी महिमा कर रहा है, मैं उसे अमीर करता हूं। हालेलुया। वो झोपड़पट्टी में रहता है, वो गा रहा है, वो गा रहा है, वो गा रहा है, मैं उसे महल देता हूं।
हालेलुया। स्वर्ग और पृथ्वी का मालिक जब उसकी आप स्तुति करते हैं, उसके दिल लैला लैला होता है। जोर से बोलो, लैला लैला होता है। चिल्ला के बोलो, लैला लैला होता है। अरे स्टाइल से बोलो, प्रभु का दिल लैला लैला होता है। वो क्या करेगा? छप्पर फाड़ के देगा। और कई लोग पूछते, पास्टर जी आप इतना आशीषित क्यों हैं? क्योंकि मैं जब गाता तो प्रभु का दिल लैला लैला होता है। कौन जोर से बोलना, जब मैं गाता हूं प्रभु के लिए मेरा प्रभु का दिल, अरे वाह रे वाह, वाह रे वाह, कमान जोर से बोलो, वाह रे वाह। ओके, जब आप गाता है परमेश्वर आपको भरता है। हालेलुया। दूसरा, छुटकारा पाता है, ब्रेक थ्रू आता है। आपके जीवन में आपने बहुत कुछ किया, प्रार्थना किया, फास्टिंग किया, कुछ नहीं हुआ, स्तुति आराधना करो, आप छुटकारा पाएंगे। हालेलुया। प्रेरितों के काम 16 उसका 25, पौल और सिलास कहाँ थे? जेल में। और जेल में सबसे गहरा जेल में दीवार और जंजीरों से पड़ा हुआ पौल और सिलास स्तुति आराधना करता है। स्तुति आराधना ऊपर जाती है,
आशीष देकर नीचे आती है, स्तुति आराधना ऊपर जाती है, आशीष लेकर नीचे आती है।
स्तुति आराधना आशीष प्रभु हमारा कितना महान, देखो हमसे कर
हमारा कितना महान, देखो हमसे करता है प्यार, यीशु हमारा कितना महान, देखो हमसे करता है प्यार।
यीशु हमारा कितना, देखो हमसे।
Hallelujah, hallelujah.
hallelujah, hallelujah, आमीन, Hallelujah, praise the Lord. और जब पौल और साइला-, से-, सिलास गाने लगा, जंजीरें टूटे, जेल का दरवाजा खुले, वो पूरा आजाद हो गया। स्तुति आराधना आपको आजादी दिलाता है। जोर से बोलो, स्तुति आराधना मुझे, आप कौन सा भी अवस्था में बंधा हुआ है, दरवाजा बंद है, स्तुति आराधना करेगा, प्रभु आपके लिए दरवाजों को खोलेगा। Hallelujah, praise the Lord. तीसरी बात, जब आप स्तुति आराधना करता है, आप प्रभु की नजदीक आता है, आप प्रभु का लाडला बन जाता है, आप प्रभु का खास बन जाता है। जोर से बोलो, मैं खास हो जाता हूं, प्रभु के लिए स्पेशल हो जाता हूं, मैं प्रभु की महान व्यक्ति हो जाता है। कब? जब आप स्तुति आराधना करते हैं। कितने लोग कह रहेंगे हालेलुया? आपके लिए असंभव कुछ भी नहीं।
सॉन्ग ऑफ सोलोमन दो उसका दस, सॉन्ग ऑफ सोलोमन एक उसका चार। ओके, तीसरी बात, जब मैं स्तुति आराधना करता हूं प्रभु के क्लोज हो जाए, इंटीमेसी होता है, प्रभु के साथ एक हो जाते हैं। इसलिए मैं कई बार बोलता हूं, मेरी आत्मा और पवित्र आत्मा मिलकर बड़े-बड़े कार्य करेंगे। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। चौथी बात, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। जब हम आराधना करते हैं प्रभु मेरे दिल की बातों को पूरा करता है। इसलिए प्रभु का वचन कहता है, स्थिर होकर जान ले, मैं तेरा परमेश्वर, तेरी तमन्नाओं को मैं पूरा करता हूं। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। भजन संहिता सत्ताईस, अ, थर्टी सेवन चार, भजन संहिता थर्टी सेवन, ए पढ़ेंगे इसको थोड़ा। या यहोवा को, हाँ, अपने सुख का, आपको सुख चाहिए, आपको आनंद चाहिए, प्रभु का सुख का मूल सम-, समझो।
यहोवा को अपने सुख का मूल जान,
हाँ,
वह तेरी मनोरथों को
वे तेरी मनोरथों को, तेरी मुरादों को वो पूरा करे, पूरा करेगा।
पूरा करेगा।
कब? जब आप सु-, आपको कुछ चाहिए प्रभु से, स्तुति आराधना करो, प्रभु आपकी मुरादों को पूरा करे। आमीन, हालेलुया। प्रेयर, प्रार्थना क्या है? क्या है प्रार्थना? प्रार्थना क्या है? प्रार्थना क्या है? परमेश्वर की सामर्थ्य है। जोर से बोलो, परमेश्वर की सामर्थ्य है। स्तुति आराधना क्या है? परमेश्वर के सामर्थ्य को आग लगाता है। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। फ्यूल करता है। फ्यूल को क्या बोलते हैं? ईंधन देता है। आमीन। जब आप प्रार्थना करते करके आप थक जाते हैं, पर जब आप स्तुति आराधना करते हैं, आप एंथुसियास्ट होता है, आप खुश होता है, आप आनंद से भर जाते हैं। वो आपका प्रार्थना में फ्यूल देता है। जैसा गाड़ी में तेल भरता है तो किलोमीटर के अनुसार जाता है ना, जितना भरेगा उतना किलोमीटर जाएगा। उसी तरह जब आप स्तुति आराधना करेंगे उतनी आशीषें स्वर्ग से खुलकर गिरेगा आपके ऊपर। है, है कोई मेरे साथ? हालेलुया, आमीन। प्रकाशित वाक्य में हम देखते हैं, ओके, चार नौ से ग्यारह, पूरा रेवलेशन में, एक्चुअली रेवलेशन जो है एक से चार और चार से उन्नीस तक ट्रिबुलेशन और आने वाले समय के खाली दो अध्याय स्वर्ग और स्वर्ग के बारे में बताता है। आमीन। उस रेवलेशन में चौबीस बार आराधना लिखा हुआ है, चौबीस बार। आप जाकर घर में रेवलेशन पढ़ेगा, जहां पर आराधना आता है उसको अंडरलाइन करो, वर्शिप, और आप काउंट करेगा चौबीस बार रेवलेशन में आराधना लिखा, कितना इंपॉर्टेंट है। और हम स्वर्ग में जाएंगे, क्या करेंगे प्रभु की? स्वर्गदूत क्या करते हैं चौबीस घंटा? ओके, पढ़ेंगे रेवलेशन चार उन्नीस से ग्यारह।
ग्यारह।
हाँ, रेवलेशन चार ग्यारह, ग्यारह, नौ से ग्यारह, सॉरी।
और सब वे प्राणी उसकी जो सिंहासन पर
सब वे प्राणी स्वर्ग में जितना प्राणी जिंदा है, स्वर्ग के सिंहासन के सामने,
सिंहासन पर बैठा है और जो गुनगुन और जो युगानुयुग जीवता है,
हाँ, जो युगायुग जीवित है, कौन है? यीशु मसीह। हाँ,
महिमा और आदर और धन्यवाद करेंगे।
महिमा और आदर और धन्यवाद करेंगे।
तब चौबीसों प्राचीन सिंहासन पर बैठने वाले के सामने गिर पड़ेंगे, गिर पड़ेंगे
तब चौबीसों प्राचीन सिंहासन पर बैठने वाले के सामने गिर पड़ेंगे। हाँ,
और उसे जो उस उसे जो युगानुयुग जीवता है
उसे जो युगानुयुग जीविता है प्रणाम करेंगे।
प्रणाम करेंगे और अपने अपने मुकुट
अपने अपनी मुकुट
सिंहासन के सामने
सिंहासन के सामने
यह कहते हुए डाल देंगे
यह कहते हुए डाल देंगे,
कि हे हमारे प्रभु और परमेश्वर, तू ही महिमा और आदर।
हे हमारे प्रभु और परमेश्वर, तू तू ही महिमा के। अगर स्वर्ग यीशु मसीह की आदर और महिमा करते रहते, कितने अधिक हम और आप करना चाहिए। Hallelujah, praise the Lord. जब आप आराधना करते हैं, आपकी दिल की मुरादों को आप मांगने से, इसलिए पर-, परमेश्वर का वचन कहता है, आप मांगने से पहले प्रभु आपको दे देंगे। हम मांगते रहते, मांगते रहते, क्योंकि हम आराधना नहीं करते। जब हम स्तुति आराधना करने का, हम मांगने से पहले, हम सोचने से पहले प्रभु हमें दे देंगे। हालेलुया। कितने लोग को सोचने से पहले प्रभु देने माँगता? किसी को बोलो स्तुति आराधना करो। ओके, चार बातें बोले। पहला, जब हम स्तुति आराधना करते हैं, परमेश्वर की उपस्थिति, उसकी महिमा, उसकी अभिषेक होता है। आमीन। जब हम स्तुति आराधना करते हैं, हर बंधन से छूटता है। प्रभु का वचन कहता है, तुम जो धरती में खोलेगा मैं उसे स्वर्ग में खोलेगा, तुम जो धरती में बांधेगा उसे मैं स्वर्ग में। कैसे? स्तुति आराधना के द्वारा। Hallelujah, praise the Lord. तीसरा, जब हम स्तुति आराधना करने, हम परमेश्वर के नजदीक होते हैं, परमेश्वर को जानते हैं, स्वर्ग और धरती बनाने वाला, अति अति सामर्थ, शक्तिशाली, सर्वव्यापी, सर्वज्ञानी परमेश्वर को हम नजदीक से जानने लगेंगे। प्रभु आराधना के द्वारा प्रकट करता है। हालेलुया। चौथी, जब हम स्तुति आराधना करते हैं, मेरे दिल की मुरादों को वो पूरा करता है। हालेलुया। पांचवा, हाँ, आराधना विजय लाता है। मैं बोला था क्या? फिर कहां से पवित्र आत्मा बताया आपको? <laughs> दिखाया था फिर? हाँ? प्रभु हमारे दिल की बातों को से, मेरा दिल आपको दिखा दिया।
യേശുവേ നാഥ അങ്ങേ ഞാൻ ആരാധിക്കുന്നു സ്തുതിക്കുന്നു. യേശുവേ നാഥ അങ്ങേ ഞാൻ ആരാധിക്കും. മുറ്റോലമല്ല അരയോലവും പോരാ, നിന്നിൽ മുങ്ങിടുവാൻ കൊതിയായിരുന്നു. ഹേ മുറ്റോലമല്ല അരയോലവും പോരാ, നിന്നെ കൊതിയായിരുന്നേ. भर दे मेरे मर्द से, भर दे मु- भर दे मुझे। घुटना तक नहीं, कमर तक भी नहीं, ही डूबना मैं चाहता हूँ मैं, घुटनों तक नहीं, कमर तक भी नहीं। ओके, आराधना क्या करता है? विजय देता है। जोर से बोलो, विजय देता है। चिल्ला के बोलो, विजय देता है। जब आप स्तुति आराधना करेगा, आप हर क्षेत्र में विजय पाएगा। Hallelujah, praise the Lord. दूसरा इतिहास 20 उसका 1 से 30 तक घर में जाके पढ़ो। आमीन, हालेलुया। यहोशापात बोल के राजा था, जब वे राज्य कर रहा था, 3 राज्य उनके विरुद्ध आया। जैसा आज इसराइल के विरुद्ध 33 राज्य विरुद्ध आया, आज इसराइल खड़ा है। कारण क्यों? परमेश्वर उनके साथ है। हालेलुया। और इसराइल कभी भी हारेगा नहीं, क्योंकि जिंदा जीवित परमेश्वर यीशु मसीह उनके साथ है। Hallelujah, praise the Lord. और ये 3 राज्य यहोशापात के विरुद्ध आए। आपको मालूम है यहोशापात ने क्या किया? सारा राज्य को बोला उठ के खड़ा होकर प्रभु की स्तुति आराधना कर। अब ये पूरा राज्य उठकर स्तुति आराधना करने लगा। ये 3 राज्य आपस में मार मार कर मर गया और यहोशापात विजयी हुआ। हालेलुया। उसी अध्याय में हम देखते हैं परमेश्वर का वचन लिखता है, परमेश्वर बोलता है ये युद्ध तेरा नहीं, ये युद्ध मेरा है। जब आप स्तुति आराधना करता है, हालेलुया, जब आप स्तुति आराधना करता है फिर आपको लड़ने की दरकार नहीं, यीशु आपके लिए लड़ता है, दूतों को भेजकर आपको विजय देता है। हालेलुया। अखौर, अखौर बोलेगा तो अखौर की तराई, अखौर बोलेगा तो गड़बड़ी की तराई यानी कि परेशानी की तराई, उस जगह पर प्रभु बराखा यानी कि स्तुति आराधना के तराई बनाता है। एली, अ, सॉरी, इज़ेकिएल परमेश्वर उसे कहां लेके जाता है? हड्डियों के बीच में, तराई के सारी हड्डियां बिखरा हुआ है। परमेश्वर उससे पूछता है क्या हड्डियां जिंदा होगा? प्रभु जी आप जानता है, आप कर सकता है। अब वो हड्डियां जीवित हुआ और इज़ेकिएल के साथ बड़ा सेना खड़ा हो गया। हालेलुया। जब आप स्तुति आराधना करते हैं, स्वर्ग से दूत लोग उतरेगा और आपके साथ खड़ा हो जाएगा। हालेलुया। कितना लोग सुन रहे हैं? मैंने कई बार बोला हूं, हर विश्वासी के लिए परमेश्वर दो दूत को रखा है। जोर से बोलो, मेरा दूत है। एक, एक मेरा परमेश्वर का मैसेज मुझे देता है, दूसरा मेरे लिए लड़ाई करता है। अनेक विश्वासी जब स्वर्ग जाएंगे ना, वो बोलेगा आई आई ओ। क्या बोलेगा? आई ओ। जोर से बोला आई ओ। वो देखेगा हर विश्वासी के साथ जब आप स्वर्ग जाएंगे तो आपको दिखेगा वो दूत, क्योंकि वो आत्मिक है। आमीन। जब आप देखेगा अरे भाई मैं तो ऐसे ही प्रचार करते थे, उनके साथ दो दूत खड़े हैं, मेरे साथ भी खड़ा था ना, आई आई ओ। जोर से बोला आई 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 ओ। जोर से बोला आज से मैं दूतों को इस्तेमाल करेगा। प्रभु आपके लिए फुकट का बिना सैलरी का दो दूत को रखा है। कितना लोग आज से इस्तेमाल करेंगे? आप परेशान में हैं, जा दूत मेरे लिए लड़ के आ, मेरे लिए विजय लेके आ। क्या बोलेंगे? जा दूत। एक लड़ने वाला दूत है, एक मैसेज देने वाला दूत है। आपको कुछ प्रभु से आवाज नहीं आ रहा, दूत जाके मेरा मैसेज लेके आओ। नहीं करेंगे, कल जब स्वर्ग में जाएंगे तो क्या बोलेंगे? आई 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 आई। ओके, कुछ नहीं करेंगे तो सिर्फ हम स्तुति आराधना करेंगे। और मैं बताऊं, इन दिनों में मैं भविष्यवाणी कर रहा हूं, जो स्तुति आराधना करेगा आपके घर के चारों ओर दूत लोग खड़ा रहेगा। और अगर हर व्यक्ति इधर स्तुति आराधना करके आएगा, अगला संडे हर व्यक्ति दूतों को देखेगा। कितना लोग तैयार हैं? कितना लोग बोलेगा पास्टर जी ये हफ्ता हर रोज मैं स्तुति आराधना करूंगा। स्तुति आराधना ऊपर जाती है, आशीष लेकर
आशीष लेकर नीचे आती है।
स्तुति आराधना ऊपर जाती है, आशीष
स्तुति आराधना पर आशीष लेकर नीचे आती है।
हे प्रभु हमारा कितना महा।
यीशु हमारा कितना महान, को हमसे करता है प्यार।
कमान खड़ा हो जाए। से करता है प्यार यीशु हमारा।
देखो
देखो हमसे करता है प्यार। Hallelujah, hallelujah.
कितने लोग समझा क्या मैं बताया? कितने लोग करेंगे? किसी को बोलो फायदा ही फायदा है।